वाट मैंटर्स दे मोस्ट भारत मैंटर्स सीमेंट के 20,000 बैक्स को लेकर रवाना किया आपको बता दें कि सित्वे पोर्ट को इंडिया की हेल्प से डेवलप किया गया है जो कालादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट प्रोजेक्ट के एम टीटीपी का पार्ट है मैंनमार के रखाइन स्टेट में लोकेड़ेड ये पोर्ट इंडिया के सिल्यूगरी कॉइड और के लिए एक और्टनेटिव ट्रांसपोर्ट रूट प्रोवाइड करेगा जहां ये पोर्ट मैंनमार के थूँ नौर्थ इस्टन स्टेट्स को करेट करने के लिए एक इंपोर्टन रूट है प्राइम मिनसर नरेन मोदी ने सित्वे पोर्ट के ऑपरेशनलाइज होने पर अपने खुशी जाहिर करते हुए इसकी सराना की है दोस्तो आज के हमारे इस फीडियो डिसकेशन में हम कालादान मल्टी मॉडल ट्रांसिट ट्रांस्पोर्ट प्रोजेक्ट की चर्चा करेंगे जहां हम इस प्रोजेक्ट को डीटेल में समझने का प्रयास करेंगे जानेंगे कि आखिर नॉर्थ इस्तन स्टेट्स के लिए इंडिया को क्यूं एक अल्टनेटिव रूट की जरुवत पड़ी और हम यह भी जानेंगे कि कालादान प्रोजेक्ट के मेजर बेनेफिट्स कौन-कौन से हैं तो बना किसी देरी के शिरू करते हैं अपने आज का डिस्केशन दूसरों इंडिया के नॉर्थ इस्त में मौझूद असम, अनौनासुल प्रदेश, मनिपूर, मिखालिया, मिजोरम, नागलेंड, सिक्किम और तुरुपरा वन अफ दा मूस्ट इंपॉर्टन जियो पॉलिटिकल स्टेट्स हैं इन स्टेट्स में इंडिया के टोटल एरिया का आट परसेंट हिस्साओर और करीब चार परसेंट देश की पॉपलेशन रहती है ये रीजिन कम्प्लीट्ली लैंड लॉग्ड हैं और पांच कंट्रीज बांगनादेश, मैनमार, भूटान, नेपाल और चाइना से घेरे हुए हैं ये आठो स्टेट्स किसी ना किसी कंट्री से जुड़े हुए हैं और हर एक नौर्थ इसन स्टेट्स वर्चुली एक बॉर्डर स्टेट है अब सवाल ये उठता है कि इन स्टेट्स सक एक अल्टरनेटिव रूट के तौर बर इंडिया को कालादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट ट्रांस्पूर्ट प्रोजेक्ट यानि कीम TTP के ज़रूद क्यों पड़ी इसके बारे में आपने डीटेल में दो वीडियोज बनाई है जिनको आप इस आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं इन दोनों वीडियोज को देखने के बाद आपको सिलिगुरी कोईडॉर को लेकर एक डिफरेंट परस्पेक्टिव मिलेगा दोस्तों ये सिर्फ एक 22 किलोमेटर वाइड और करीब 60 किलोमेटर लॉंग एरिया है जो की काफी क्रूशल लिंक है इसी 22 किलोमेटर के बीच रोड और रेलवे लाइन है जो की नौर्ट इसन स्टेट्स को देश के बाग की हिस्सों से कनेक्ट करता है ये कॉरिड़ ओवर बर्डेंड होने के साथ साथ स्ट्रेजिक पॉइंट अफ यू से काफी वल्रेवल है एमर्जनसी या वाड सिचुएशन में ये 22 किलोमेटर का एरिया काफी सिंस्टिव हो जाता है इसी कॉरिड़ के साहरे हम अपने रिसोर्स को नॉर्थ इसन बॉर्डर पर डिप्लाई कर सकते है नैशनल सेक्योर्टी के परस्पेक्टिव से भी ये कॉरिड़ चाइना का एक प्राइम टार्गिट है क्योंकि इसे अटाक करके वो इंडिया के नॉर्थ इसन रिजन को डेश के रेस्ट आफ दपार्ट से डिसकनेक्ट कर सकता है चाइना कई बार इस रिजन के पास तक अपनी पहुर्ज बनाने की कोशिश करता रहा है रिसेंट इस में चाइना की नेपाल से नजदीक यां काफी बढ़ गई है ऐसे में यदि वो सिलिगुरी कोईडॉर से सटे नेपाल के रिजन में अपना मिलिटरी बेस बनाने के लिए नेपाल को राजी कर लेता है तो ये सिलिगुरी कोईडॉर के लिए काफी थ्रेटनिंग हो सकता है वहीं 2017 में उसने डोकलाम पर भी कबजा करने की कोशिश की थी डोकलाम भूटान का पार्ट है बावजूद उसके चाइना जगे को अपने कबजे में लेकर यहां अपना बेस बनाना चाहता है ताकि वो यहां से इसली सिलिगुरी कोईडॉर पर नज़र रख सके साथ ही यहां से वो इससे टार्गिट भी कर सकता है क्योंकि डोकलाम से सिलिगुरी कोईडॉर करीब 30 किलोमीटर की दूरी पर है यही वज़़ है कि इंडिया डोकलाम से चाइनीज आर्मी को ख़ड़ने में भूटान के साथ खड़ा नज़र आया था सिलिगुरी कोईडॉर के इसी इंपोर्टन्स की वज़़े से इंडियन आर्मी, असम राइफल्स, बॉर्डर सेक्योर्टी फोर्स और वेस्ट पेंगॉल पुलिस के जवान यहां हमेशा पेट्रोल करते रहते हैं स्ट्रेजिक पॉइंट ऑफ यू के अलावा, सिलिगुरी कोईडॉर पर ट्राफिक के भी प्रॉब्लम काफी ज़ादा रहती है, जिसकी वज़े से ट्रावल और ट्रांस्पोर्टेशन में डिलेज और डिस्रप्शन आम बात हो गई है यही वज़ा है कि गवर्वन्मेंट दूसरे रूट के थुरू नौर्थ इस्टन स्टेट्स को कनेट करने के लिए कई प्रोजेक्स पर काम कर रही है इनमें से एक इंपॉर्टन रूट है बांगलदेश के थुरू रेल लाइन मौझूदा वक्त में कोलकाता से बांगलदेश के कैप्टल धाका तक ट्रेन सर्विस अवलेबल है और इस रूट पर मैतरी एक्सप्रेस रन करती है जबकि इसके आगे बांगलदेश के अखवड़ा से इंडिया के अगरतला के बीच रेल लाइन पर काम चल रहा है अगरतला अखवड़ा इंटरनाशनल रेलवे कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट का 88% काम कम्प्लीट है और अगले 5-6 महिने में इसका काम पूरा हो जाने की उम्मीद है यहनि नेक्स्ट येर से कोलकाता से वाया बांगलदेश त्रिप्रा के कैप्टिल अगरतला तक बाइट प्रेन पहुंचा जा सकता है हलाकि यह रेल रूट वाया बांगलदेश नॉर्थ इसके स्टेट्स को रेस्ट आफ दे इंडिया से कनेक्ट करेगा और नॉर्थ इससन सेट से कनेक्टिविटी को बूस करने की ही दिशा में इंडिया का मोस्ट अंभीशिस प्रोजेक्ट है तो आए इस प्रोजेक्ट को डीटेल में समझते हैं तो सो कालादार मल्टी मोडल ट्रांसिट ट्रांस्पोर्ट प्रोजेक्ट कोलकाता से मैनमार और मैनमार से मिजोरम तक का रूट है इसमें सी, रिवर और लैंड तीनों रास्ते शामिल है यही वज़ा है कि इसे मल्टी मोडल ट्रांजिट ट्रांसपर्ट प्रोजेक्ट कहा जा रहा है कोलकाता पोर्ट से मैनमार के सित्वे पोर्ट तक बे ओफ बंगॉल के थुरू बाई सी इससे आगे कालादान रिवर के थुरू रूट और फिर मैनमार से मिजुरूम तक कनेक्टिंग रोट शामिल है इस प्रोजेक्ट के चार कॉंपोनेट्स है इसके फर्स्ट कॉंपोनेट में वेस्ट बेंगॉल के हलदिया पोर्ट यानि स्यामा प्रसाद मुखरजी पोर्ट से मैनमार के रखाइन स्टेट के सित्वे पोर्ट तक कनेक्टिविटी इंक्लूड है ये डिस्टेंस पाइसी यानि बे अफ बेंगॉल के थुरू करीब 540 किलो मीटर है इसी सेक्षिन को रिसेंटली ओप्रेशनलाइज किया गया है इन लैंड वाटर्वे ओथरिटी ओफ इंडिया आई डब्लू ए आई से चुड़े सोर्सेस के अकोर्डिंग IWAI ने सित्वे पोर्ट का construction 2018 में ही complete कर लिया था लेकिन मैनमार में political turmoil और चिन और रखाइन स्टेट में intense conflict की वज़े से licenses और approval मिलने में देरी समेथ दूसरे कई obstacles की वज़े से इसे operationalize नहीं किया जा सकता था वही कालादान multimodal transport project का second section सित्वे पोर्ट से कालादान रिवर के थू मैनमार के पलिट्वा तक connectivity डिवलप करना है सित्वे से पलिट्वा तक 158 km लंबे इस inland waterway पर कालादान रिवर में बड़े ships भी जा सकते हैं इसके लिए नदी की गहराई को बढ़ाया गया है इस projects related sea and river routes का work completed है अब road construction work को complete किया जा रहा है project के third section में पलिट्वा inland jetty से कलिट्वा तक 60.8 km और कलिट्वा से इंडो मैनमार बॉर्डर के पास जोरिनपुई तक 49.2 km road का construction किया जा रहा है ये road 4 lane की होगी जिसमें each direction में 2 lane मनाई जाएंगी पलिट्वा inland jetty से जोरिनपुई तक का 110 km का ये segment काफी challenging है इसके geographical condition और मैनमार बेस टेर्रेस ग्रूप अराकन आर्मी का interference इस section में होने वाली डेरी के main reasons है उसके आगे 4 section में इंडिया के जोरिनपुई से आईजोल तक road connectivity डेवलप की जा चुकी है आईजोल से ये road मिजोरम में लॉंग तलाई नाम की जगे पर आईजोल साया नैशनल हाइवे से connect होता है जो आगे नैशनल हाइवे 54 के थूरू असम से connect करता है इस project में 33 bridges बनने हैं जिनमें 8 इंडियन territory में होंगे जबकि बाकी के 25 मियनमार की तरफ से बनाये जा रहे हैं सब ये bridges class 70 grade के होंगे जो 70 tons का load handle करने में सक्षम होंगे इन bridges पर से military equipment जैसे T90 tanks, surface to air missiles और infantry vehicles easily pass हो सकेंगे इस project को 2008 में approve किया गया था उस वक्त इसके estimated cost रूपीज 535.91 करोड थी लेकिन project में काफी देरी होनी की वज़े से 2015 में इसकी cost increase होकर 2904 करोड हो गई जबकि recently कालादान project की total cost around 500 million dollar estimated है वहीं सित्वे board की cost को around 120 million dollar estimate किया गया है दरसल इसके लिए इंडो में अन्मार border पर land acquisition के साथ दूसरे कई expenses increase होते जा रहे हैं इंडिया इस पूरिय प्रोजेक्ट का entire cost bear कर रहा है इंडिया के इस ambitious कालादान project की शुरुआत 2010 में हुई थी यह project 1991 के low-kist policy के अंडर launch किया गया था बाद में center में Modi government आने के बाद low-kist policy को remodel करके actist policy कर दिया गया कालादान multimodal transit transport project का purpose चाना के threat को face करने के लिए उन areas में infrastructure develop करना था जो अभी तक development से कटे हुए थे जोसर इस project को 2010 में start किया गया था और इसके 2014 में complete होने का target रखा गया था लेकिन इस deadline के अंडर project वर complete नहीं हो सका इसके बाद इसकी new deadline 2022 रखी गई लेकिन 2022 में भी इस project का काम पूरा नहीं हुआ अभी 2023 में इस project का first segment यानि कोलकाता टू सित्वे सीरूट शुरू किया गया है ये project कई reasons की वज़े से समय पर पूरा नहीं हो सका इनमें सबसे बड़ा कारण ये है कि October 2020 तक construction agencies को Myanmar site से Arakan army के attack के challenges face करने पड़ रहे थे दरसल चाइना, Myanmar और इंडिया के बीच relations को spoil करने के लिए Arakan army नाम के intelligence group का सहरा लेता रहा है इसके थूँ चाइना, road construction और दूसरे कामों में obstruct करता रहा है वो इसके लिए violent methods भी अपनाता रहा है मीडिया reports के according चाइना ने करीब 720 million dollar cost के weapons Arakan army को दिये हैं इसके लावा वो FN6 और surface to air missiles भी Arakan army को देता रहा है चाइना के उकसावे पर Arakan army प्रोजेक्ट से जोड़े इंडियान्स workers को continue target करती रही हलाकि अब Arakan army की तरफ से प्रोजेक्ट में problems create नहीं की जा रही है Myanmar army के साथ Arakan army ने ceasefire कर रखा है इस प्रोजेक्ट में देरी का एक कारण Myanmar में coup यानी तकता पलट भी रहा है कू होने की वज़े से वहाँ पैदा हुए internal situation से भी इस प्रोजेक्ट में कई obstruction आये तकता पलट की वज़े से पैदा हुए internal situation की वज़े से भी इस प्रोजेक्ट में कई obstruction आये इसकी वर्य से देरी हुई इसके लाबा COVID की वज़े से भी प्रोजेक्ट को कुछ समय के लिए रोकना पड़ा था COVID pandemic की वज़े से Myanmar government ने site पर workers and machines की movement पर restrictions लगा दिये थे जिससे pace of work affected हुआ वहीं इस प्रोजेक्ट से जुड़े venture partners में से एक के दिवालिया हो जानी की वज़े से Myanmar का लिटवा stretch को 2020 में दूसरे construction firm को दिया गया इस वज़े से भी इसमें देरी हुई प्रोजेक्ट से रेलेटेड ओफिशल के according इस section में कई तरह की challenges है Myanmar में लंबे समय तक monsoon रहता है वहीं ये पूरा area play to है जबकि यहां बन रहा road पूरी तरह green field alignment है इस वज़े से इसके construction में काफी समय लग रहा है यहां water और दूसरे resources की भी काफी कमी है दूसरों इन challenges को जानने के बाद आये जानते हैं कि इतनी सारी महनत लाकर हो क्यों रही है इस प्रोजेक्ट के benefits क्या है दूसरों कालादान multimodal transit transport project से इंडिया के साथ-साथ Myanmar को भी कई benefits होंगे यह project northeast states में infrastructure development के साथ ही emergency situation में आर्मी को पहुचाने के लिए एक alternative route के रूप में काम आ सकता है लास्ट decade में चाइना ने इंडियन border से लगे एरियाज में rapidly infrastructure develop किया है उसने डोकलाम प्रीटू के पास भी एक road बना लिया है जिससे इस region में उसके ability काफी increase हो गई है ऐसे में उसे counter करने के लिए इंडिया भी अपने infrastructure को develop कर रहा है इस project के थूर रीजन में चाइना के expansion को counter किया जा सकेगा इस route से सिलिगुरी corridor पर traffic का भी pressure कम होगा especially goods transportation काफी easy और fast हो जाएगा क्योंकि एक ship में 1000 truck के बराबर goods का transportation हो सकता है वही नया route कोलकाता से मिजोरं तक जाने की cost और time दोनों को significantly reduce करेगा पताया जा रहा है किस route से कोलकाता से मिजोरं को distance 1000 km से ज़ादा reduce हो जाएगा इंडिया के north eastern regions देश की one-fifth hydrocarbon reserves के साथ ही natural resources से भी समरद हैं ऐसे में इस new corridor के थुरू इन resources का use देश के development में बक्षू भी किया जा सकता है कालादान multi-model project इंडिया और मैनमार के बीच businesses और trade को boost करेगा साथी मैनमार के eastern ports से इंडिया के north eastern parts में new businesses, transport and shipments open होंगी project region में कई industrial clusters के emergence के साथी north eastern states में economic development को भी boost मिलेगा इंडिया मैनमार के साथ 1643 km long border साजह करता है जरुनाचिल प्रदेश, नागालेंड, मनीपुर और मिजूरम से touch करता है ऐसे में आने वाले समय में मैनमार से north east के बाकी states में भी connectivity डिवलप हो सकेगी और eventually ये project इंडिया का south east Asia gateway की तरह काम करेगा इसके शुरू होने से मैनमार के रास्ते, इंडिया, बाकी के south east Asia से भी connect हो सकेगा जिससे की इन country से trade और businesses को बढ़ावा मिलेगा जिस तो कालादान multimodal project इंडिया के one of the ambitious plans में से एक रहा है जो north east में चाइना की conspiracies को break करने के लिए काफी कारकर साबित होने वाला है इंडिया के लिए ये कालादान project एक multimodal transit route देने वाला है साथ ही ये मिजोरम के लिए gateway of east का route open करने वाला होगा इस route के open होने से north east में इंडिया को एक और new strategic importance वाला रास्ता मिलेगा जिससे होकर हमारी आर्मी चाइना से tension के case में सभी military resources को तेरी से deploy कर सकेगी साथ ही ये project इंडिया की active policy को मिजोरम के थूँ नई dimension देगा और इसी उम्मीद के साथ दोस्तों आज के वीडियो को हम यही विराम देते हैं इस project को लेके आपके क्या opinion है और वो कौन से benefits है जो इंडिया enjoy कर सकता है ये फिर आने वाले समय में उसको इस project की वरियो से क्या कुछ challenges face करने पड़ सकते हैं comment section में जरूर बताईएगा आज के लिए आपसे विदा लेते हैं विलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत